तो दोस्तों, बहुत दिन बाद जो है एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट समझ में आया है अपने रशिया यूक्रेन के संकट पर। और जो पूर्वी यूक्रेन का जो अलगाववादी क्षेत्र है, डोनेट्स्क और luhansk, जो donetsk का क्षेत्र है वहाँ पर अलगाववादी जो लोग हैं, अलगाववादी नेता जो रूस समर्थित हैं, उनकी तरफ से यह कहा जा रहा है कि वहाँ पर एक बहुत बड़ा धमाका हुआ है और जो अलगाववादी सरकार है जो यूक्रेन से हट करके और रूस के साथ मिलना चाहती है या रूस के द्वारा समर्थन प्राप्त करना चाहती है, उनका जो हेडक्वार्टर है उसके नज़दीक जो है यह धमाका रिपोर्ट किया गया है। कुछ एक तस्वीरें भी जारी हुई हैं रशियन मीडिया में और ऐसा ऐसा उनका आशंका है donetsk के अलगाववादी नेताओं का कि यूक्रेन जो है कोई बड़ी सैन्य कार्रवाई जो है वो करने के फिराक में है और इसलिए जो खबरें अब आ रही हैं वो ये कि donetsk और luhansk जो पूर्वी यूक्रेन के दो अलगाववादी हिस्से हैं, यहाँ से बड़े पैमाने पर जो है महिलाओं, बच्चों और जो बूढ़े लोग हैं उनका जो है पलायन किया जा रहा है, उनको evacuation किया जा रहा है रूस के रोस्तोव रीजन के लिए। ये भी ये भी सुनने में आया है कि जो रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने अपने एक इमरजेंसीज मिनिस्टर को जो है ये आदेश किया है कि इन रेफ्यूजीज़ को जो कि डोनबास क्षेत्र से आ रहे हैं, कुल मिलाकर के डोनबास क्षेत्र बताया जाता है, इस इस क्षेत्र से आने वाले जो शरणार्थी हैं उनके रहने खाने पीने की व्यवस्था जो है वो रूस के भीतर की जाए। तो ये बॉर्डर से बहुत नज़दीक का इलाका है और कुछ ही घंटों में जो है मामला बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। ये भी सुनने में आ रहा है कि जो दोनों क्षेत्र हैं donetsk और luhansk, यहाँ से जो 18 से 60 के बीच के जो पुरुष हैं उनको ये कहा गया है कि आपको जो है कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है और अगर कोई हमला होता है यूक्रेन की तरफ से तो आपको जो है वहीं रह करके उस उस ज़मीन का जो है बचाव करना है, उसके उसके लिए लड़ने लड़ने का आदेश हुआ है। आ, कई सारे विजुअल्स भी जो हैं वो अब सामने आए हैं जिसमें कि जो है बसों की लंबी कतारें देखी जा रही हैं और कुछ में जो सक्षम लोग हैं वो अपनी गाड़ियों से, अपने कार से जो है वो बॉर्डर क्रॉस करके रूस में रूस में जा रहे हैं अपनी सुरक्षा के लिए। आ, हमें ये याद रखना चाहिए कि रूस ने जो है आ, बहुत बड़े पैमाने पर जो है आ, सेना तैनात की हुई है यूक्रेन के बॉर्डर बॉर्डर पर, लेकिन इसके साथ ही साथ जो है बेलारूस के बॉर्डर पर भी और दक्षिण में क्रीमिया के बॉर्डर पर भी। तो इसलिए तीनों तरफ से जो है बहुत भारी भरकम रूस ने जो है घेराबंदी लगाई हुई है।
लेकिन यूक्रेन ने भी जो है उसको, इसको, इससे निपटने के लिए जो है पिछले कई दिनों में जो है भारी मात्रा में अपने सैनिक भी तैनात किए हुए हैं, खासतौर से रशियन बॉर्डर पे, चूँकि बेलारूस और बेलारूस तो एक दूसरा देश हो गया वहाँ पर भी तैयारी तो है, लेकिन उस बड़े पैमाने पर जो है वहाँ पर यूक्रेनियन फोर्सेस के डिप्लॉयमेंट की बात अभी तक सामने नहीं आई है। और क्रीमिया को जो अपना ही क्षेत्र मानता है, लेकिन वहाँ पर भी जो है चूँकि 2014 में रूस ने जो है इस इलाके पर कब्जा कर लिया था और अब ये माना जाता है कि ये ये इलाका जो है वो पूरी तरह से रूस के ही क्षेत्राधिकार में है और यहाँ पर पूरी तरह नियंत्रण रूस का ही है। तो फ़िलहाल जो है मैंने पिछले कुछ घंटों में जो है जिस तेज़ी से घटनाक्रम बदला है उसको लेकर के जो है काफ़ी मैंने जो है चिंता बढ़ गई है दुनिया की। और ये बताया जा रहा है कि अगर ये घटना और बड़ी होती है तो हो सकता है कि कोई सैन्य कार्रवाई की नौबत आ जाए दोनों दोनों में से किसी तरफ़ से। हमें ये भी याद रखना चाहिए कि यूक्रेन को भी काफ़ी हौसला दिया गया है पिछले दिनों पश्चिमी देशों के द्वारा और कई सारे एंटी आर्मर वेपन्स, यानी कि जो मिलिट्री जो जो आर्मर्ड मिलिट्री व्हीकल्स हैं, टैंक्स हैं, इनको हमला, इनको नुकसान पहुँचाने के लिए जो एंटी आर्मर वेपन्स होते हैं, इसकी बहुत बड़ी खेप जो है अमेरिका से और बाकी जो पश्चिमी देश हैं वहाँ से जो है यूक्रेन में उतारी गई है। तो ज़ाहिर सी बात है कि यूक्रेन भी अपने आप को मजबूत समझ रहा है, लेकिन ये ठीक तरह समझना होगा क्योंकि जो खबरें वहाँ से आ रही हैं कि एक धमाका हुआ donetsk रीजन में और उसके बाद जो है जो सायरन्स हैं, जो अलर्ट करने के लिए सायरन्स हैं वो बजने लगे और उसके बाद जो है वहाँ के जो अलगाववादी नेता हैं उन्होंने ये तय किया कि जो महिलाएँ, बच्चे और बूढ़े हैं वो बड़े पैमाने पर जो है उनको रूस भेज दिया जाएगा और इसके लिए जो है बसों और कारों का सहारा लिया जा लिया जा रहा है। और इस अलगाववादी क्षेत्र से जो है उनको रूस के सीमा के अंदर, रोस्तोव क्षेत्र के अंदर जो है उनको वहाँ पर पहुँचा दिया जाएगा। पूरे पूरे दुनिया की निगाहें इस पर हैं। ज़ाहिर सी बात है कि जो नेटो के मिलिट्री सैटेलाइट्स हैं और जो ड्रोन्स हैं वो भी जो है बहुत नज़दीकी तौर पर जो है इनको इनको ऑब्जर्व कर रही होंगी कि वहाँ पे एक्चुअली सिचुएशन क्या है। रात में जो है हो सकता है कि कोई और बड़ी घटना हो या कोई और बड़ा डेवलपमेंट हो, लेकिन ये माना जा रहा है कि ये एक शुरुआत हो सकती है एक बड़े टकराव की, और जिसकी आशंका जताई जा रही थी कहीं ये वो वो बातें तो सामने नहीं आ रही हैं, इस बारे में कोई ठीक ठीक नहीं बता सकता है, लेकिन वर्तमान में जो स्थिति है वो है। इस बीच में ये भी जानना बहुत आवश्यक होगा कि जो रूस है वो कल के दिन में जो है न्यूक्लियर ड्रिल कर ड्रिल करने वाला है। इसका मतलब ये है कि हर साल जो है वो रूस अपने जो परमाणु हथियार हैं और उनको लेकर के एक बहुत बड़ी एक्सरसाइज करता है। तो कल जो है ये एक्सरसाइज होने वाली है और ये बताया जा रहा है कि रूस और बेलारूस के जो राष्ट्रपति हैं, रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन और बेलारूस के राष्ट्रपति अलेक्जेंडर लुकाशेंको, ये दोनों जो हैं वो एक साथ इसका जो है मुआयना करने वाले थे इस इस एक्सरसाइज का। लेकिन अब जो रात में ये इतना बड़ी घटनाक्रम शुरू हुआ है, ये कितना आगे बढ़ेगा और इसमें जो है दुनिया का क्या इसमें रुख होता है। ऐसा भी बताया जा रहा है कि वर्तमान घटनाक्रम जो जिस जिस तेज़ी से बढ़ा है पिछले कुछ घंटों में, ये बताया जा रहा है कि शायद जो है अमेरिका के राष्ट्रपति जो जो बाइडन है वो इस मामले में कोई बयान दें, जो उनके पास इंटेलिजेंस की खबरें हैं उसको लेकर के जो है वो कुछ बयान दें अगले कुछ घंटों में। हालाँकि पश्चिमी देशों ने जो है ये बिल्कुल स्पष्ट कर दिया है कि वो यूक्रेन की मदद के लिए फ़ौजें नहीं भेजेंगे, लेकिन ये भी तय है कि अगर यूक्रेन पे किसी तरह का हमला होता है तो सत्ता परिवर्तन तो निश्चित है, यानी कीव में नई सरकार होगी और वो सरकार जो है वो रूस को अपना बॉस मानेगी, ये ये बिल्कुल तय है। और दूसरी बात ये भी तय है कि इसके बाद जो है यूरोप दो खेमों में बट जाएगा, जिसमें कि जो है यूक्रेन और बेलारूस तक जो है और मोल्दोवा तक, वहाँ पे तक रूस का नियंत्रण होगा और उसके उधर जो है अगर आप पश्चिम में तरफ जाएँगे तो पोलैंड हो गया, बल्गेरिया हो गया, लैटविया, एस्टोनिया, लिथुआनिया हो गया, इस तरफ ये ये जो ईस्टर्न फ्लैंक है यूरोपियन यूनियन का, यहाँ से फिर जो है नेटो के अधिकार क्षेत्र शुरू होगा और यहाँ पर नेटो या अमेरिका के जो है फ़ौजें और हथियार जो हैं वो तैनात किए जाएँगे बड़े पैमाने पर और ये एक एक आर्म्ड कैंप के रूप में तब्दील हो जाएगा, दोनों तरफ ऐसे मामले हो जाएँगे। तो जिस बात की आशंका थी उसके बारे में जो है उस उसको लेके कई दुनिया भर में आशंका है। इस बारे में आपको बिल्कुल लगातार इन चीज़ों को मॉनिटरिंग करनी होगी कि कैसे कैसे घटनाक्रम डेवलप हो रहा है। लेकिन वर्तमान में जो जानकारी अपने पास है उसमें हम किसी किसी तरह का जो है स्पेकुलेशन हम नहीं करना चाहते हैं और जो घटनाक्रम हमें अभी तक मालूम है वहीं तक हम बात को रखें।